Hello and welcome to easylearnGFX। आज मैं लेके आ गया हूँ Photoshop सीरीज़ की नेक्स्ट class, जिसमें मैं आज आप लोग के साथ शेयर करने वाला हूँ content aware fill. इसका यूज आप अलग-अलग तरीके से कर सकते हो। अगर कोई भी बैकग्राउंड में से कोई भी ऑब्जेक्ट को अगर आपको रिमूव करना है, हटाना है, तो आप इसे यूज कर सकते हो और इसका बहुत ज़्यादा ही यूज है। तो मैं इसी पे आपको ये class आज बताने वाला हूँ आपको। जैसे कि आप मेरे स्क्रीन पे देख रहे हो कि यहाँ पे इस तरह का फ्लावर का हमने इमेज ले रखा है। तो हमें यहाँ क्या करना है पहले कि कोई सिलेक्शंस लेना है। सिलेक्शंस आप हो सकता है कि रेक्टेंगल मार्क्यू टूल से ले सकते हो या यहाँ पे पॉलीगन या लासो टूल है, ये सिलेक्शंस है। तो सिलेक्शंस आप कैसे भी कर सकते हो। तो जो भी आपको लगता है कि चीज़ हटाना है, कोई भी इमेज में से रिमूव करना है हमें ऑब्जेक्ट को, तो आप क्या कर सकते हो कि आप उसे सेलेक्ट कर सकते हो। जैसे हमें क्या करना है, इसमें से ये लीफ एरिया हटाना है, ठीक है, राइट। सो यहाँ पे आप जाएं, यहाँ पे आप इस तरीके से सिलेक्शंस कर लें। यहाँ पे जैसे आप सिलेक्शंस करोगे तो ये इस तरीके का सिलेक्शंस आ जाएगा। अब आपको यहाँ पे समझना है कि content aware fill है, ठीक है, और कंटेंट अवेयर में अंतर क्या है। Content aware fill जो है वो आपको एडिट मेन्यू में यहाँ पे आपको दिख जाएगा content aware fill, ठीक है। दूसरा जो है इसी का जो शॉर्टकट है शिफ्ट एफ फाइव, यहाँ पे आप देखें जो फिल का ऑप्शन आता है शिफ्ट एफ फाइव, अगर आप फिल पे क्लिक करते हो या शिफ्ट एफ फाइव करते हो, जैसे मैंने शिफ्ट एफ फाइव किया तो यहाँ पे आपके पास foreground colour, background colour, colour और कंटेंट अवेयर आता है, राइट। सो शिफ्ट एफ फाइव से कंटेंट अवेयर आएगा और अगर आप मेनू बार में जाके एडिट मेनू बार में जाते हो तो वहाँ पे content aware fill है। तो जैसे हमने शिफ्ट एफ फाइव किया तो यहाँ पे कंटेंट अवेयर आप सेलेक्ट कर सकते हो। और आपको पता है कि अगर आपको लगता है कि जो भी आपने सिलेक्शंस किया हुआ है उसमें अगर आपको बैकग्राउंड कलर फिल करना है तो आप यहाँ से भी बैकग्राउंड कलर फिल कर सकते हो, फोरग्राउंड कलर फिल कर सकते हो, कलर फिल कर सकते हो। तो ये आपके ऊपर है, राइट। सो अभी मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे कंटेंट अवेयर है, तो मैं कंटेंट अवेयर को क्लिक करके यहाँ पे जैसे मैं ओके करूँगा, नाउ यू कैन सी ये इस तरीके से यहाँ पे जो भी हमारा फ्लावर था वो इसे क्या हुआ, ये रिमूव हो गया यहाँ पे। सो अब आप इजी तरीके से इस तरीके से इसको आप हटा सकते हो। कंट्रोल डी हमने किया, डी सेलेक्ट हो गया। सो ये एक बहुत सिंपल तरीका था कंटेंट अवेयर का, बट इसी में मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि content aware fill को आप कैसे यूज कर सकते हो जब कोई डिफ़िकल्ट टाइप का इमेज मिल जाए जिसमें से अगर आपको कोई बैकग्राउंड हटाना हो। तो इसके लिए मैंने जैसे ये बेबी का एक इमेज हमारे पास है, तो मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, अगर आपको यहाँ पे से जैसे ये एलिफेंट है, एलिफेंट को आपको हटाना है तो आपको क्या करना है, अगेन आपको यहाँ पे जाना है और सिलेक्शंस करना है। लासो टूल लें, पॉलीगन लासो टूल लें, जो भी टूल आपको लेना है वो आपके ऊपर डिपेंड है कि कौन सा टूल लेते हो सिलेक्शंस के लिए। तो मैं यहाँ पे पॉलीगन लासो टूल क्लिक कर रहा हूँ और मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप इस तरीके से अगर आप देखें तो मैं इसके ऊपर में ओवरले तरह इस तरीके से सिलेक्शंस कर रहा हूँ जिस तरह का हाथी का ये शेप है। सो अब देखें मैंने यहाँ पे इसको इस तरीके से सेलेक्ट करना स्टार्ट कर दिया। तो ये मुझे शैडो भी लेना है तो आपको शैडो पार्ट को भी इस तरीके से सेलेक्ट करना है, राइट। सो अब आप देखें यहाँ पे मैंने क्लिक किया, अब यहाँ पे मैं आ रहा हूँ और हमें बहुत बारीकी से इसको सेलेक्ट करना है और मैं आपको अब ईच एंड एवरी डिटेल्स जो है वो एक्सप्लेन करूँगा। सो यहाँ पे अगर आप शिफ्ट एफ फाइव करते हो, मैं आपको बताता हूँ कि content aware fill क्यों हमें लेना है, मैं वो तरीका बता रहा हूँ। सो जैसे मैं यहाँ पे शिफ्ट एफ फाइव करूँगा, नाउ यू कैन सी ये रिमूव तो कर देगा, बट अब हमें देखें कि हमारा जो ये पर्दा नीचे आ रहा है, तो हमें ये तो नहीं दिखाना था, तो ये चीज़ ना आए उसी के लिए हम content aware fill use करेंगे। सो मैं कंट्रोल जेड कर रहा हूँ और गो टू एडिट मेनू और यहाँ पे content aware fill में क्लिक करता हूँ। जैसे content aware fill आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे ये क्या इस तरीके का एक इसका डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा, जिसमें आपको ये दिखाएगा कि आपका इमेज ये है, प्रीव्यू आपको ऐसा दिख रहा है और यहाँ पे content aware fill के ऑप्शंस आ रहे हैं। तो पहला जो ऑप्शंस यहाँ पे आ रहा है ये है, अब आपको देखें यहाँ पे सैम्पलिंग ब्रश टूल। सो कौन सा सैम्पलिंग पार्ट आपको लेना उसके लिए ये ब्रश टूल दिया गया है। आप यहाँ पे जाएं, अगर आपको लगता है कि सैंपल हमें रिमूव करना है तो आप इसको यूज कर सकते हो। यहाँ पे देखें प्रॉपर्टी में प्लस और माइनस का आइकन है। माइनस क्या करेगा, रिमूव करेगा, और प्लस क्या करेगा, उसी को ऐड करेगा। अगर आपको ऐड करना है तो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। जैसे ये मैं क्लिक कर रहा हूँ तो यहाँ पे आप देखिए ये प्रीव्यू दिखा रहा है, Photoshop ऑटोमेटिकली उसको क्या कर रहा है, अपने तरीके से उसको एडजस्ट करके आपको दिखा रहा है कि आपका प्रीव्यू ऐसा दिखेगा। नाउ इसी में जब आप नेक्स्ट आते हो तो आप सिलेक्शंस कैसा करना चाहते हो, lasso tool, polygon lasso tool. So आप यहाँ पे जाए तो ये सेम वही सब प्रॉपर्टी आता है जो मैंने आपको पहले बता रखा है। तो यहाँ पे एंटीलाइज एक्सपेंड क्या करेगा, जैसे मैं एक्सपेंड पे क्लिक करूँगा ना तो ये देखिए सिलेक्शंस आपका एक्सपेंड होता चला जाएगा। अगर आप यहाँ पे कॉन्टैक्ट करोगे तो ये सिलेक्शंस आपका कॉन्टैक्ट होगा। अब कितना बाई पिक्सल्स ये एक्सपेंड होगा ये आप यहाँ से डिसाइड कर सकते हो। थ्री पी एक्स होना चाहिए, फोर पी एक्स होना चाहिए, जितना आपको होना चाहिए आप यहाँ पे क्लिक करके कर सकते हो। नाउ हैंड टूल, आप हैंड टूल का आप ये इसका यूज हैंड तरीके से देख सकते हो कि कैसा हमें यहाँ पे इसको मूव करना है। जूम टूल का आपको पता है जूम करना है। सो अब हमें ये देखना है कि जो इधर का जो content aware fill का जो ऑप्शन है ये क्या क्या है। यहाँ पे सैम्पलिंग एरिया ओवरले, आप यहाँ से ओवरले को चेंज कर सकते हो। अगर आपको लगता है मुझे ओवरले चेंज करना है तो आप चेंज भी कर सकते हो।
ओपेसिटी कितना रखना है, सो ओपेसिटी आप यहाँ से चेंज कर सकते हो। सैम्पलिंग एरिया दिखा रहा है, ये एक्सक्लूडेड एरिया है तो एक्सक्लूडेड दिखाएगा इसका, ठीक है। सो मैं सैम्पलिंग एरिया पे क्लिक कर रहा हूँ। अब यहाँ पे ये ऑटो है क्योंकि जो हमने सेलेक्ट किया तो ये ऑटो ये दिखा रहा है आपका सिलेक्शंस। रेक्टेंगुलर करोगे तो रेक्टेंगुलर शेप में ये पूरा इस तरीके का सिलेक्शंस आ जाएगा। अगर मैं आपको यहाँ से दिखाऊँ तो ये रेक्टेंगुलर शेप हो गया। आप चाहते हो ये कस्टम मैं अपना तरीके से बनाऊँ तो आप कस्टम भी यूज कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, अभी ऑटो ही करके क्लिक करके काम कर रहा हूँ। ऑटो क्लिक करने के बाद आप ध्यान से अगर देखें तो यहाँ पे हल्का सा ये पार्ट आपको यहाँ पे हटाना है। तो हमें क्या करना है, अगर मैं यहाँ पे इस वाले पे क्लिक करके आपको दिखाऊँ तो मैं यहाँ पे जा रहा हूँ सैम्पलिंग ब्रश टूल पे और मैं देख रहा हूँ कि अगर मैं ये साइड हटाऊँ तो यहाँ पे क्या इफेक्ट हो रहा है। तो आप यहाँ पे इस तरीके से साइड हटा भी सकते हो, सैम्पलिंग एरिया को आप रिमूव भी कर सकते हो और आप यहाँ पे रिजल्ट आपको दिखेगा सैम्पलिंग एरिया के अगर आप रिमूव करें तो क्या रिजल्ट आपको दिख रहा है। यहाँ पे मैं यहाँ को थोड़ा सा जूम कर रहा हूँ, तो मैं यहाँ पे अगेन आपको यहाँ पे क्लिक करके दिखा रहा हूँ कि क्या इफेक्ट आ रहा है। सो अब देखें जैसे हमने यहाँ पे ये सैम्पलिंग एरिया हटाया तो ये सैंपल शायद यहाँ पे ले रहा था, तो जैसे हमने यहाँ पे रिमूव किया ये अब हमारा सही आ गया, राइट। सो अब इसी में ऑप्शंस आता है कि कलर एडॉप्शन, कैसा कलर एडॉप्ट करना चाहिए, हाई, डिफ़ॉल्ट। अगर हाई करोगे तो देखो यहाँ पे आपको परफेक्ट तरीके से और हाई तरीके से ये एकदम क्लियरिटी आपको देगा। अभी अगर आप यहाँ पे वेरी हाई करते हो तो वेरी हाई में आपका रिजल्ट देखें कैसा दिखेगा यहाँ पे। तो आप देख सकते हो कि वेरी हाई में और ज़्यादा इंप्रूव एरिया हुआ as per your image requirement. और अगर आपको लगता है कि आपका जो इमेज है वो आपके रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग टू सही है तो अब आप अपने तरीके से सेटिंग कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, अभी डिफ़ॉल्ट सेटिंग कर रहा हूँ, राइट। सो डिफ़ॉल्ट सेटिंग करने के बाद आप देख सकते हो कि यहाँ पे क्या चेंजेज आ रहा है। सो रोटेशन, आप रोटेशन कैसा होना चाहिए उसके बेस पे ये लो। सो अभी जैसे मैं यहाँ पे ओके करूँगा, ये लो रोटेशन के हिसाब से अपने एडजस्ट कर देगा इमेज को यहाँ पे अगर आप देखें तो। ये थोड़ा सा टाइम लेता। अब देखिए रोटेशन हमारा थोड़ा सा यहाँ पे नीचे चला गया, तो हमें रोटेशन अगर नहीं करना है तो हम क्या कर देंगे, नन कर देंगे यहाँ पे। तो हमारा जो यहाँ पे इस तरीके का पर्दे का मैप है वही रहेगा, राइट। अब स्केल करना है तो स्केल ये अपने तरीके से जो स्केलिंग इसका होगा, जो सैम्पलिंग एरिया का स्केलिंग, वो स्केलिंग करेगा यहाँ पे, राइट। सो आपको यहाँ पे देखिए इस तरीके का ये आपके पास ऑप्शंस आ जाएगा। अब जब आप ये मिरर भी कर सकते हो, अगर मिरर करना चाहते हो, अगर मिरर आपको बनाना है तो मिरर भी यूज कर सकते हो, जहाँ पे आपको लगता है उस तरह का इमेज मिल रहा है तो आप मिरर यूज कर सकते हो। तो अगर मैं यहाँ पे अगर आपको दिखाऊं आउटपुट सेटिंग, आउटपुट आप कैसा रखना चाहते हो, करंट लेयर पे ही रखना चाहते हो या न्यू लेयर क्रिएट करना चाहते हो या डुप्लीकेट लेयर। तो आप हमेशा क्या करें, न्यू लेयर पे क्रिएट करें। अगर आपको लगता है कि मुझे नई न्यू ये करंट लेयर पे करना है तो करंट लेयर पे करें, अदरवाइज आप न्यू लेयर पे क्रिएट करें। न्यू लेयर पे जैसे क्रिएट करते हो और ओके यहाँ पे करोगे, so now you can see कि ये आप आपका एरिया देखें यहाँ पे रिमूव हो गया। और अब आप यहाँ पे देखोगे जब इसको अगर हाइड करोगे तो ये आपको दिखेगा यहाँ पे कि आपका कितना करेक्ट वे में ये आपको रिमूव किया। तो आप ये इमेज का लिंक मैं आपको शेयर कर दूंगा और आप क्या करना, प्रैक्टिस करना ताकि आपको इम्प्रूवमेंट समझ में आए। प्रैक्टिस करोगे तो मुझे कमेंट जरूर करना कि हाँ मैंने प्रैक्टिस किया और ये आपको समझ में आया। एक थर्ड एग्जांपल मैं और दिखा देता हूँ आपको। यहाँ पे थर्ड एग्जांपल हमारे पास इस तरीके का। अब इसमें से क्या करना, आप इसको भी रिमूव कर सकते हो। मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे जो ये बॉक्स है इसको मैं हटा रहा हूँ यहाँ से। अब आप देखें तो इसको बॉक्स को सिलेक्शन करने के लिए आप क्या कर सकते हो, आप लासो टूल लें और लासो टूल का भी यूज करके इस तरीके से, इस तरीके से हमने क्या करना है, सिलेक्शंस करना है। ये देखें मैं सिलेक्शंस कर रहा हूँ यहाँ पे। और अगेन आपको क्या करना है, शिफ्ट एफ फाइव करना है, एडिट में जाना है और content aware fill use करना है। सो आप यहाँ पे अपने तरीके से आप एडजस्टमेंट कर सकते हो। तो ये ऑटोमेटिकली ये इस तरीके का आपको रिजल्ट देगा। तो यहाँ पे देखिए हल्का सा ये वाइट वेव आ रहा है। सो हमें क्या करना है, वाइट वेव को हटाना है। तो अब आप देख लें कि वाइट वेव कहाँ पे इसका है। तो मैं यहाँ पे क्या करूँ, सैम्पलिंग एरिया को रिमूव कर रहा हूँ। सो आपको यहाँ पे सैम्पलिंग एरिया रिमूव करता हूँ तो यहाँ पे आपको रिजल्ट उसका दिख रहा है। आपको देखें यहाँ तो मैं क्या करता हूँ, साइड वाले एरिया को भी यहाँ पे रिमूव करके देखता हूँ कि क्या वहाँ पे इफेक्ट आ रहा है। नाउ यू कैन सी कि अब मतलब फार बेटर है उससे जो कि पहले आपको दिख रहा था। तो जब आपको ये लगे कि आप सेटिस्फाइड हो अपने रिजल्ट से तो आप इस तरीके से अगेन यहाँ पे क्या कर सकते हो, ओके कर सकते हो और आपके पास इस तरीके का रिजल्ट आ जाएगा। तो अब आप यहाँ पे देखें कि हमने क्लोन स्टॉम्प टूल आपको बताया था, उसमें अब आपको ये यहाँ पे ये चीज़ हटाना है और आपका बैकग्राउंड एज इट इज़ रहना चाहिए। तो आप यहाँ पे उसको यूज कर सकते हो। कैसे, सिंपली मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे रेक्टेंगल मार्क्यू सिलेक्शन टूल ले रहा हूँ और मैंने इस तरीके से यहाँ पे सिलेक्शन किया। इवन आप शिफ्ट एफ फाइव प्रेस भी करो तो आपके पास यहाँ पे कंटेंट अवेयर का ऑप्शन आ जाएगा और आप इस तरीके से आप रिमूव कर सकते हो। बट रिमूव करने के बाद आप देखें कि ये जो सैम्पलिंग लिया ये यहाँ का बैकग्राउंड उठा लिया। सो हमें क्या करना पड़ेगा, इसके लिए एडिट में जाना है और यहाँ पे content aware fill use करना है ताकि हम इसको सही तरीके से एडजस्ट कर पाएँ। जैसे हमने content aware fill लिया तो आप देखें यहाँ पे कहीं ना कहीं पोजीशन सही आ रही है। सो आपको क्या करना है, जो इसका सैम्पलिंग एरिया ये ले रहा है यहाँ से, तो इस सैम्पलिंग एरिया को आपको नन करना है, यहाँ से रिमूव करना, ताकि आपका जो ब्लैक शैडो वही सिर्फ यहाँ पे दिखे। मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, आपको रिमूव करके दिखा रहा हूँ। तो क्या हो रहा है कि अब रिजल्ट हमारा फार बेटर आ रहा है। सो अब आप देखें यहाँ पे एस को भी ये ले रहा है, तो मुझे क्या करना है, एस को पहले यहाँ से हटाना है ताकि हमारा एस यहाँ पे बन के ना आए। जब आप यहाँ पे आपको लगे अच्छा ये तरीके से आ गया यहाँ पे, नाउ यू कैन सी कि अब ये फार लग रहा है हमें। तो ये हमें क्या करना है, इसको यहाँ पे न्यू लेयर में नहीं करके मैं करंट लेयर पे यहाँ पे क्लिक करके ओके कर दे रहा हूँ। तो अब उसी लेयर पे आपको इफेक्ट दिखेगा। अब मैं यहाँ पे फिर क्या कर रहा हूँ, स्टैम्प जो हमारा है उसको मैं यूज कर रहा हूँ यहाँ पे, और again go to Content-Aware fill, और सेम वही ऑप्शंस मैं यहाँ पे कर रहा हूँ जो कि हमें यहाँ पे हमारा रिमूव करना है। तो आप अब यहाँ देखें इस तरीके से आप अपने वर्क एरिया में, बट यहाँ पे प्रॉब्लम ये आ गया कि इसने यहाँ का सैम्पलिंग ले लिया। तो अगेन आपको गो क्या करना, बैक जाना Content-Aware fill में, और हम हमें देखना है कि यहाँ पे क्या बना, ये कंटेंट अवेयर यहाँ का ये ले रहा है। तो हमें क्या करना है, इसका सिलेक्शन सैम्पलिंग एरिया को रिमूव करना है ताकि ये यहाँ पे ना आए, राइट। अब यहाँ पे मैं इस एरिया को रिमूव करके देख रहा हूँ कि क्या हो रहा है। तो अब आप देखें कि अब सही है। तो इस तरीके से आपको सैम्पलिंग देखना पड़ेगा और आपको उस तरीके से अप्लाई करना पड़ेगा। नाउ मैं प्रेस कर रहा हूँ okay. Now come to the third point, ये टूल को हमने सेलेक्ट किया, गो टू एडिट और Content-Aware fill. अगेन आपको वही सभी ऑप्शंस आपको देखना है कि यहाँ पे सही आ रहा है कि नहीं। आपको लगता है कि सही है result, then you have to press okay. So अब आप इस तरीके से कोई भी इमेज में से टेक्स्ट को आप हटा सकते हो with the help of content aware fill. Excellent. तो आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे हम Content-Aware fill का यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल हुआ हो तो आप ज़रूर लाइक करें, दोस्तों लोगों के साथ शेयर करें। आप अगर मेरे इस यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। फिर मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।